हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Salman Khan के बारे में। Salman Khan वैसे तो बहुत बड़े सुपरस्टार हैं, इनकी फिल्में बहुत सारी super hit, blockbuster, all time blockbuster hit हुई हैं। आज के वीडियो हम बात करेंगे Salman Khan एज प्रोड्यूसर कितने हिट है, इनने कितनी फिल्मों में पैसा लगाया है और फिल्म बनाई है, उसके बाद फिल्म कितनी चली है, आज की वीडियो आपको बताएंगे। तो Salman Khan के प्रोडक्शन की बात करेंगे, Salman Khan films ने कितनी फिल्में बनाई हैं, कितनी फिल्में हिट हुई हैं, कितनी फ्लॉप हुई हैं। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। तो आपको बता दूं, Salman Khan films एक इंडियन फिल्म प्रोडक्शन हाउस है और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है जो कि 2011 में स्टार्ट हुई थी मुंबई में ही। इस फिल्म प्रोडक्शन हाउस का पैसा being human foundation में जाता है और इसके ऑनर Salman Khan हैं। 2011 में एक फिल्म आई थी जिसका नाम था चिल्लर पार्टी, जिसे Salman Khan ने प्रोड्यूस किया था। इस मूवी को डायरेक्ट किया था नितिश तिवारी और विकास बहल ने। नितिश तिवारी दंगल मूवी के डायरेक्टर रह चुके हैं, वहीं विकास बहल क्वीन मूवी जैसी बना चुके हैं, सुपर थर्टी फिल्म बना चुके हैं। चिल्लर पार्टी की बात करें तो इस मूवी को वैसे आपको बता दूं नेशनल अवार्ड मिला था, नेशनल फिल्म अवार्ड मिला था बेस्ट चिल्ड्रन फिल्म के लिए। बॉक्स ऑफिस की बात करें तो बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी। इसके बाद इनकी दूसरी फिल्म आई थी 2014 में डॉक्टर कैबी। ये Canadian Indian romantic comedy film थी। बॉक्स ऑफिस की बात करें तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे डिजास्टर साबित हुई, यानी कि सुपर डुपर फ्लॉप। इसे बाद में डीवीडी पे रिलीज किया गया, ओटीटीज पे, तो वहां पर इसको पॉजिटिव रिव्यूज मिले थे, लेकिन बॉक्स ऑफिस पे ये फिल्म कुछ खास कमाल नहीं कर पाई थी। इसके बाद 2015 में इनकी फिल्म आई है बजरंगी भाईजान, जिसे Salman Khan ने खुद प्रोड्यूस किया था रॉकलाइन वेंकटेश के साथ। बजरंगी भाईजान एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। इस मूवी ने बहुत अच्छा कलेक्शन किया था। हिंदी में इसने लगभग 315 करोड़ के आसपास कलेक्शन किया था। ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर ये फिल्म साबित हुई थी। इसके बाद फिर Salman Khan की फिल्म आई है हीरो। इस मूवी को Salman Khan ने प्रोड्यूस किया था। बॉक्स ऑफिस की बात करें तो ये भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप रही, जहां इस मूवी को 36 करोड़ के बजट में बनाया गया था, 34 करोड़ लगभग इसने कमाए थे। बॉक्स ऑफिस पे इसे नेगेटिव रिव्यूज भी बहुत ज़्यादा मिले थे और ये फिल्म फ्लॉप साबित हुई। इस मूवी से आदित्य पंचोली के बेटे सूरज पंचोली और सुनील शेट्टी की बेटी आथिया शेट्टी लॉन्च हुई थी। फिल्म बॉक्स ऑफिस पे नहीं चली थी। फिर 2017 में Salman Khan की फिल्म आई थी ट्यूबलाइट। इस मूवी को Salman Khan ने खुद ही प्रोड्यूस किया था कबीर खान के साथ, सलमा खान के साथ। बात करें ट्यूबलाइट फिल्म की तो ट्यूबलाइट फिल्म एक बिलो एवरेज फिल्म साबित हुई। बात करें ट्यूबलाइट फिल्म की तो इस मूवी को बहुत ज़्यादा नेगेटिव रिव्यूज़ मिले थे, क्रिटिक्स को, ऑडियंस को ये फिल्म पसंद नहीं आई थी। इस मूवी को बिलो एवरेज करार दिया गया था। ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पे ज़्यादा कुछ प्रॉफिट कमा नहीं पाई थी। हिंदी में इसने लगभग 114 करोड़ की कमाई करी थी। इसके बाद इनकी फिल्म आई है 2018 में फिल्म रेस 3। बॉक्स ऑफिस पे इस मूवी को बहुत ज़्यादा नेगेटिव रिव्यूज़ मिले थे। Salman Khan की सबसे घटिया फिल्मों में आती है रेस 3। बात करें बॉक्स ऑफिस की तो इसने कमाई अच्छी खासी कर ली थी। हिंदी में लगभग एक करोड़ की कमाई कर ली थी, बजट निकाल लिया था अपना, बॉक्स ऑफिस पे इसे एवरेज करार दिया गया है। इस मूवी को Salman Khan ने खुद ही प्रोड्यूस किया था। इसके बाद फिर Salman Khan की फिल्म आई है लव यात्री। Salman Khan ने अपने जीजा यानी कि आयुष शर्मा को लॉन्च किया था लव यात्री फिल्म से। फिल्म का जहां बजट था 32 करोड़, इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस पे 18 करोड़ 14 लाख की मात्र कमाई करी थी। इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पे डिजास्टर करार दिया गया था। इस मूवी को मिक्स से निगेटिव रिव्यूज मिले थे। इसके बाद फिर Salman Khan की एक और फिल्म आई उनके प्रोडक्शन हाउस से, फिल्म नोटबुक। इस मूवी से Salman Khan ने मोनिश बहल की बेटी प्रुनूतन बहल और Salman Khan ने अपने दोस्त के बेटे ज़हीर इकबाल को लॉन्च किया था फिल्म इंडस्ट्री में। नोटबुक फिल्म बॉक्स ऑफिस पे बुरी तरीके से फ्लॉप हुई, जहां बजट इसका 15 करोड़ था, इसने मात्र 3 करोड़ 20 लाख की कमाई करी थी। इस मूवी को भी डिजास्टर करार दिया गया। इसके बाद फिर Salman Khan की फिर फिल्म आई उनके प्रोडक्शन हाउस से, फिल्म भारत। इस मूवी को Salman Khan ने अतुल अग्निहोत्री, अलवीरा खान अग्निहोत्री, भूषण कुमार, किशन कुमार, निखिल नमित जैसे लोगों के साथ मिलकर प्रोड्यूस किया था। भारत मूवी को बॉक्स ऑफिस पे एक सेमी हिट फिल्म करार दिया गया था। इस मूवी ने अच्छी खासी कमाई करी थी, लगभग एक करोड़ की। इसे सेमी हिट करार दिया गया था। इस मूवी को भी मिक्स से पॉजिटिव रिव्यूज मिले थे। किसी किसी को ये फिल्म बहुत उबाऊ और बोरिंग लगी थी, किसी किसी को ये फिल्म अच्छी लगी थी। Salman Khan की परफॉर्मेंस को अप्रिशिएट किया गया था, कटरीना कैफ की परफॉर्मेंस को भी अप्रिशिएट किया गया था। इसके बाद फिर Salman Khan ने प्रोड्यूस करी फिल्म दबंग थ्री, जिसे डायरेक्ट किया था प्रभु देवा ने। दबंग थ्री को बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप करार दिया गया था। इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस पे लगभग 134 करोड़ की कमाई करी थी और उस टाइम पे इसको फ्लॉप करार दिया गया था। दबंग थ्री के बाद फिर Salman Khan की फिर फिल्म आई है कागज। ये फिल्म ओटीटी पर रिलीज हुई थी। सतीश कौशिक ने इस मूवी को डायरेक्ट किया था। इस मूवी में पंकज त्रिपाठी थे। इस मूवी को अच्छे रिव्यूज मिले थे। और बॉक्स ऑफिस की बात करें तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज ही नहीं हुई थी, direct OTT platform Zee five app पर रिलीज हुई थी। इसके बाद फिर 2021 में Salman Khan की फिल्म रिलीज हुई राधे, जो कि दोनों में रिलीज हुई, ओटीटी प्लेटफॉर्म पे भी और सिनेमा हॉल में भी। सिनेमा हॉल की बात करें तो भाई लगभग 90 करोड़ का इसका बजट था, 18 करोड़ 33 लाख की इसने कमाई करी थी। इस मूवी को ऑल टाइम डिजास्टर करार दिया गया है सिनेमा हॉल्स में। वहीं ओटीटी प्लेटफॉर्म पे भी जब ये रिलीज हुई थी तो इसे बहुत ज़्यादा हाईली नेगेटिव रिव्यूज़ दिए गए थे। क्रिटिक्स, ऑडियंस सभी के द्वारा लोगों को ये फिल्म बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी, तो ये फिल्म लॉस में रही। राधे मूवी को Salman Khan ने सोहेल खान और अतुल अग्निहोत्री, निखिल नमित के साथ मिलकर प्रोड्यूस किया था। इसके बाद फिर Salman Khan सर की फिर फिल्म आई है अंतिम द फाइनल ट्रुथ, जिसे महेश मांजरेकर ने डायरेक्ट किया था। इस मूवी से Salman Khan ने फिर से आयुष शर्मा को फिर से लॉन्च करने की कोशिश की थी। Salman Khan, आयुष शर्मा, महिमा मकवाना, जिशु सेन गुप्ता जैसे कलाकार थे। Salman Khan भी इसमें मेन रोल में ही थे, आयुष शर्मा इसमें नेगेटिव रोल में थे।
इस मूवी का बजट लगभग 35 से 40 करोड़ था। बॉक्स ऑफिस पे इसने उतनी अच्छी कमाई नहीं करी थी। इस मूवी ने लगभग 38 करोड़ की कमाई करी थी। इस मूवी को फ्लॉप करार दिया गया। अच्छे रिव्यूज़ मिले थे, किसी किसी ने इसको मिक्स रिव्यूज़ भी दिए थे। ये फिल्म एक मराठी फिल्म मुलशी पैटर्न का हिंदी रीमेक था। बॉक्स ऑफिस पे ये भी फिल्म नहीं चली थी। तो ये है Salman Khan के बॉक्स ऑफिस का रिजल्ट। एक ही फिल्म को बड़ा हिट मान सकते हैं जो है बजरंगी भाईजान। उसके अलावा जितनी भी फिल्में आई हैं कुछ खास कमाल नहीं कर पाई हैं। भारत मूवी को सेमी हिट करार दिया गया था, बाकी सारी फिल्में फ्लॉप, एवरेज, डिजास्टर रही हैं।
Salman Khan की आने वाली फिल्म है 2023 में किसी का भाई किसी की जान, जिसे फरहाद सामजी डायरेक्ट कर रहे हैं। ये फिल्म वीरम फिल्म का रीमेक है, एक तमिल फिल्म आई थी उसका रीमेक है। इस फिल्म के चलने के चांसेस बहुत कम नज़र आ रहे हैं क्योंकि इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं फरहाद सामजी और इस फिल्म की जो कोरियोग्राफी है, डांस सीक्वेंस है, उनका बहुत मजाक उड़ाया जा रहा है सोशल मीडिया पे। और वैसे भी ये फिल्म रीमेक है, इसका हिंदी वर्जन यूट्यूब पे डला हुआ है, तो ऑलरेडी फैंस उस मूवी को देख चुके हैं, जिसकी वजह से किसी का भाई किसी की जान को उतना अच्छा रिस्पॉन्स मिलना मुश्किल है। ये फिल्म 21 अप्रैल 2023 में ईद के मौके पर रिलीज हो रही है। आपको क्या लगता है ये फिल्म चलेगी नहीं चलेगी, मुझे कॉमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।
तो ये है Salman Khan की हिट एंड फ्लॉप मूवीज। जितनी भी उनके बॉक्स ऑफिस पे मूवी रिलीज हुई है, ज़्यादातर फिल्में फ्लॉप रही हैं इनके प्रोडक्शन हाउस से। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। मिलता है अगले वीडियो में। Thank you so much guys watching my video.